तो बच्चों finally class 10th and class 12th का admit card 2024 का cbsc की तरफ से release कर दिया गया है how to download it इसे आप कैसे download करोगे इस वीडियो में इसी topic कर डिसकस करेंगे तो पूरी बात को ध्यान से समझना तो start करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने phone में google या फिर google chrome open करके cbsc टाइप करना और search करना search करके उपर slide करोगे तो first option सो होगा cbsc का यहाँ पर आपको click करना है जैसे click करोगे आपके सामने इस प्रकार्च इंटरफेस आएगा ठीक है उपर slide करना यहाँ पर आपको second option पर click करना है परिक्षा संगम ठीक है जैसे click करोगे जैसे click करोगे उसके बाद में इस प्रकार्च क्लिक करना है जैसे क्लिक करोगे इस प्रकार सेंटर फेस आएगा उपर स्लाइट कर देना और यहाँ पर आपको स्कूल्स के उप्शन पर क्लिक करना है ठीक है जैसे क्लिक करोगे इस प्रकार सेंटर फेस आएगा उपर स्लाइट करना और यहां पर आपको 3 exam activities पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करोगे और उसके बाद में इस प्रकार से इंटरफेस आएगा उपर slide कर देना यहां पर आपको so होगा admit card center material for main exam 2024 यहां पर क्लिक करना है इसके बाद में इस प्रकार से interface so होगा online admit card and roll number के लिए आप उपर slide करोगे यहां पर आपको user id फिल करना है password और security pin जो नीचे so होगी उसके बाद में login करना है download हो जाएगा लेकिन यह process केवल private candidate के लिए होगा ठीक है जो बच्चे regular school जाते हैं वो download नहीं कर सकते उनके पास user id पासवर्ड नहीं available होगा क्योंकि वो चीजें school के पास होती हैं तो school वाले download करके आपको खुद ही provide कर देंगे आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है ठीक है बांकि जो private candidate है वो download कर सकते हैं यह जिए ध्यान में रखना तो इस step से आप download कर लो direct अपने phone में upload कर दिये हैं with solution comment में link मिलेगी open करके देख सकते हैं और practice कर लेना class 10th and 12th के student ठीक है तो आज की वीडियो में इतने था मिलते हैं अगली वीडियो में thank you for watching